कहते हैं एक अच्छे एक्टर को हमेशा बॉलीवुड में एक मौके की तलाश होती है, लेकिन इन अच्छे एक्टर्स की तलाश नेपोटिज्म के आगे अपना दम तोड़ देती है। लेकिन इन अच्छे एक्टर्स को मिलाकर जब कोई फिल्म बनती है तो नेपोटिज्म को बिना बोले मुंह तोड़ जवाब देती है। Berlin जी फाइव पर हाल ही में एक नई फिल्म रिलीज हुई है, जिसमें बहुत सारे अच्छे एक्टर्स को इकट्ठा करके ऑडियंस के लिए एक ऐसा स्पाई थ्रिल एंटरटेनमेंट तैयार किया गया है, जिसे देखने के लिए आपको दिल और दिमाग दोनों की ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि दो घंटे के लिए ये फिल्म आपको रोलर कोस्टर वाली राइड देने वाली है। फिल्म का सेटअप किया गया है 1993 में, जो आपको नॉस्टैल्जिया फील कराने वाली है। और यकीन मानो इस फिल्म की स्टोरी इतनी सिंपल नहीं होने वाली है, जहां रशिया के प्रेसिडेंट इंडिया में विजिट पर आने वाले हैं, जिससे इंडिया और रशिया के संबंध सुधरने वाले हैं। लेकिन कोई है जो ये सब देखकर परेशान है और रशियन प्रेसिडेंट की खतरे में पड़ने वाली जान है। इसी सिलसिले में इंडिया ने पकड़ा है एक स्पाई एजेंट, लेकिन इससे सच निकलवाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि जिससे पकड़ा है उसके मुंह में बोलने के लिए जबान ही नहीं है। इसीलिए इसका इंटेरोगेशन करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि एक आम आदमी के समझ में आए ऐसी इसकी ज़ुबान नहीं है। इसलिए बुलाया गया है एक साइन लैंग्वेज समझने वाले एक्सपर्ट को। लेकिन ये इंटेरोगेशन जब शुरू होगी तो ऐसी बातें निकलकर सामने आएंगी जिससे इंटेरोगेशन करने वालों की पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ मकड़ी के जाले की तरह उलझ जाएगी और जिस चीज़ के लिए इस एजेंट को पकड़ा है वो बात मीलों दूर रह जाएगी और कुछ और नई चीज़ें ही सामने आ जाएंगी। और यकीन मानो इश्वाक सिंह की एक्टिंग पूरी फिल्म में बिना कोई डायलॉग बोले भी आपका दिल छू जाएगी। तो वहीं दूसरी तरफ apaarShakti की साइन लैंग्वेज समझने वाली शक्ति आपके होश उड़ा जाएगी और राहुल बोस की डायलॉग डिलीवरी आपके कानों को सुकून दे जाएगी और आने वाले समय में ये फिल्म स्पाई यूनिवर्स में अपनी एक अलग पहचान बनाएगी। तो जाइए फिल्म देखिए और ये फिल्म आपको जी फाइव ऐप पर मिल जाएगी। और हाँ, जाते जाते अगर एक छोटा सा काम कर सकते हो तो प्लीज़ कर दीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।